चुल यसी किस साथ रुख करते अगली बड़ी खबर का अगली बड़ी खबर दल्ली से जहां आज से संसत श्रीत कालिन सत्र की शुरुवात 29 दिसंबर तक चलेगा श्रीत कालिन सत्र केंदर सरकार के जुणडे में 16 नए बिल शामिल सत्र से पहले पी-अम मोदी मीडिया से कर शीद कालिन सत्र में कुल सत्रा कार्य दिवस होंगे सत्र में बधान सभाव में महीना आरक्षन बिल शामिल है बड़ी खबर आपको बता रहे है दिल्ली से जहां आज से संसा शीद कालिन शत्र की शुरुवात होने जा रही है 29 दिसंबर तक शीद कालिन सत्र चलेगा केंद्र सरकार के एजिंटे में 16 नए बिल शामिल है सत्र के पहले सत्र से पहले पीए मोदी मीडिया से बात करेंगे सुबह 10 बज़े पीए मोदी मीडिया से खास बात शीद करेंगे शीत कालिन सत्र में कुल 17 कार्य दिवस होंगे, सत्र में विधान सभाव में महिलाओ आरक्षन बिल भी शामिल है तो बड़ी कबर आपको दिल्ली से बता रहे है जहां से संसद शीत कालिन सत्र की शुरुवात 29 दिसंबर तक चुलेगा शीत कालिन सत्र केंदर सरकार के एजिंटे में सूला नय बिल शामिल सत्र से पहले पीएम मोदी मीडिया से करेंगे बाद सुबह 10 बजो पीएम मोदी मीडिया से बात करेंगे शुरुवात कालिन सत्र में कुल 17 कार्य दिवस होंगे सत्र में विधान सभाव में महिलाओ के लिए आरक्षन बिल भी शामिल है टीपी में भी आरक्षन चली असी के साथ रुक करते हैं बड़ी खबर का दिली से जो है बड़ी खबर है जहां आज संसद का श्रीत कालिन शत्र जो है आज से उसकी शुरुवात हो गई है 29 दिसंबर तक सीथ कालिन शत्र चलेगा केंद्र सरकार के एजिंडे में सूला नए बिल शामिल हो चुके है सत्र से पहले पीएम मोदी मीडिया से बात करेंगे सुभा 10 वजे खास बात शीत मीडिया से करेंगे प्रधान मंतरी बता दे शीत कालिन सत्र में कुल 17 कार्य दिवस होंगे सत्र में विधान सभाव में महिलाओं के लिए अरक्षन विल भी शामिल है तो बड़ी कबर आपको बता रहे है आज से शीत कालिन सत्र की शुरुवात हो चुकी है और सत्र शुरू होने से पहले प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी मीरिया से खास बात शीत करेंगे